नमस्ते बच्चों, आज मैं आप लोगों को वसंत भाग-3 Class 8 का पाठ सुदामा चरित, इसका मैं MCQ प्रश्न उत्तर पढ़ाने जा रही हूँ, क्योंकि इस बार आप लोगों को एग्जाम में MCQ भी पूछे जाएंगे, जिसको हिंदी में बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर कहा जाता है। इसमें चार ऑप्शन रहेंगे, तीन गलत रहेगा, एक सही रहेगा। सही उत्तर आपको एग्जाम में लिखने होंगे। और बच्चों, इससे पहले भी आपके क्लास का बहुत सारा चैप्टर मैं का मैं MCQ पढ़ा चुकी हूँ और full explanation, summary, question answer भी बनाई हूँ। हिंदी व्याकरण भी मैं पढ़ा चुकी हूँ। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं, नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो अभी हम लोग पढ़ेंगे सुदामा चरित का MCQ। पहला प्रश्न है, सुदामा चरित नामक काव्य पाठ की रचना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई है? क पुरुषोत्तम दास, ख नरोत्तम दास, ग कबीरदास, घ सूरदास। तो सुदामा चरित नामक काव्य पाठ की रचना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई है? उत्तर होगा ख नरोत्तम दास के द्वारा। दूसरा प्रश्न है, प्रभु जानने को आही कविता की इस प्रथम पंक्ति में प्रभु के माध्यम से किसे संबोधित किया गया है? क इंद्र को, ख राम को, ग भगवान को, घ कृष्ण को। तो उत्तर है प्रभु जाने को आही कविता की इस प्रथम पंक्ति में प्रभु के माध्यम से श्री कृष्ण को संबोधित किया गया है। घ उत्तर सही है। तीसरा प्रश्न है, सुदामा निम्नलिखित में से किस गांव के रहने वाले थे? क ब्रज के, ख मथुरा के, ग काशी के, घ कविता से ज्ञात नहीं होता। तो सुदामा निम्नलिखित में से किस गांव के रहने वाले थे? इसका उत्तर है घ कविता से ज्ञात नहीं होता। चौथा प्रश्न है, सुदामा ने द्वारका पहुंचकर निम्नलिखित में से किसका धाम पूछा था? क मुरलीधर का, ख प्रभु का, ग दीनदयाल का, घ श्याम का। तो सुदामा ने द्वारका पहुंचकर निम्नलिखित में से किसका धाम पूछा था? उत्तर है ग दीनदयाल का। पांच नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके कारण सुदामा बेहाल हो रहे थे? क चर्म रोग के कारण, ख बीमारियों के कारण, ग क्षय रोग के कारण, घ अस्थि रोग के कारण। तो निम्नलिखित में से किसके कारण सुदामा बेहाल हो रहे थे? उत्तर है ख बीमारियों के कारण। बीमारियां एक तरह की बीमारी होती है जो पैर में पैर कट फट जाते हैं और उसमें घाव जैसा हो जाता है, उसी को बीमारियों की बीमारी बोला जाता है। छठा प्रश्न है, सुदामा की पत्नी ने उपहार स्वरूप पोटली में कुछ दिया था, उस पोटली में निम्नलिखित में से क्या था? क तंदुल, ख मिष्ठान, ग चने, घ इनमें से कोई नहीं। तो सुदामा की पत्नी ने उपहार स्वरूप पोटली में कुछ दिया था, उस पोटली में क्या था? उत्तर होगा क तंदुल।
सातवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से उचित शब्द भरकर पूर्ति कीजिए। चोरी की बान में हौजू डैश, क अधीने, ख प्रवीणे, ग नवीने, घ प्राचीने। तो निम्नलिखित में से उचित शब्द भरकर पूर्ति कीजिए। चोरी की बान में हौजू, इसका उत्तर है ख प्रवीणे। आठ नंबर प्रश्न है, कृष्ण ने सुदामा द्वारा उपहार लाए लाए उपहार को निम्नलिखित में से किसमें भिना हुआ बताया है? क आमरस, ख सोमरस, ग सुधारस, घ इनमें से कोई नहीं। तो कृष्ण ने सुदामा द्वारा उपहार को निम्नलिखित में से किसमें भिना हुआ बताया है? उत्तर है ग सुधारस। नाइन नंबर प्रश्न है, वाही पठियो ठेली, इस पंक्ति में वाही शब्द किसके लिए प्रयोग किया गया है? क कृष्ण के लिए, ख रुक्मिणी के लिए, ग गोपियों के लिए, घ सुदामा की पत्नी के लिए। तो वाही पठियो ठेली, इस पंक्ति में वाही शब्द घ सुदामा की पत्नी के लिए बोला गया है। घ उत्तर सही है। दस नंबर प्रश्न है, घर घर कर ओरहत फिरे के अनुसार कृष्ण निम्नलिखित में से किसके लिए ओरत फिरते थे? क दूध, ख दही, ग मक्खन, घ घी। तो घर घर कर ओरत फिरे के अनुसार कृष्ण किसके लिए ओढ़ते फिरते थे, औरत फिरते थे? उत्तर है ख दही के लिए। ग्यारह नंबर प्रश्न है, उपानह शब्द का पर्याय निम्नलिखित में से कौन सा है? क कुर्ता, ख धोती, ग जूते, घ पगड़ी। तो उपानह शब्द का पर्याय निम्नलिखित में से कौन सा है? उत्तर है ग जूते। बारह नंबर प्रश्न है, वसुधा का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं है? क वसुंधरा, ख अवनी, ग पृथ्वी, घ अंबर। तो वसुधा का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं है? उत्तर होगा घ अंबर। तेरह नंबर प्रश्न है, कृष्ण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कविता में प्रयोग नहीं किया गया है? क मुरलीधर, ख गोपाल, ग करुणानिधि, घ श्याम। तो कृष्ण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कविता में प्रयोग नहीं किया गया है? उत्तर होगा <clears throat> क मुरलीधर। चौदह नंबर प्रश्न है, पाछली बानी में पाछली शब्द पाछली बानी में पाछली शब्द किस प्रकार का शब्द है? क संज्ञा, ख क्रिया विशेषण, ग सर्वनाम, घ विशेषण। तो पाछली बानी में पाछली शब्द किस प्रकार का शब्द है? उत्तर है घ विशेषण विशेषण। पंद्रह नंबर प्रश्न है, प्रताप शब्द किस तरह का शब्द है? क तत्सम, ख देशज, ग तद्भव, घ विदेशी। तो प्रताप शब्द किस तरह का शब्द है? उत्तर है ग तद्भव।
सोलह नंबर प्रश्न है, पानी परात को हाथ छुओ नहीं नैनन के जल सो पग धोए, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? क उपमा, ख रूपक, ग अन्योक्ति, घ अतिशयोक्ति। तो पानी परात को हाथ छुओ नहीं नैनन के जल सो पग धोए, पंक्ति में घ अतिशयोक्ति अलंकार है। तो बच्चों इसमें सोलह प्रश्न थे एमसीक्यू और सोलह प्रश्न का उत्तर नीचे दिया गया है। मैं सारे प्रश्न उत्तर में टिक लगा दी हूँ, लेकिन अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। और इसमें कुछ शॉर्ट क्वेश्चन भी मैं आपको पढ़ा दे रही हूँ जो कि एग्जाम में आएंगे। पहला प्रश्न है, सुदामा कौन थे, वे कृष्ण के पास क्यों गए? उत्तर, सुदामा कृष्ण के बचपन के मित्र थे। दोनों ने ऋषि संदीपनी के आश्रम में एक साथ शिक्षा पाई थी। कृष्ण के पास वे कुछ मदद पाने के उद्देश्य से गए थे। दूसरा प्रश्न है, सुदामा की वेशभूषा उनकी किस स्थिति की ओर संकेत करती है? उत्तर, सुदामा की वेशभूषा को देखकर कहा जा सकता है कि उनकी आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी। वे बहुत ही दीनहीन अवस्था में जी, जीवन बिता रहे थे। उनकी फटी पुरानी धोती देखकर इस बारे में सहज अनुमान लगाया जा सकता था। तीसरा प्रश्न, सुदामा किस वेशभूषा में अपने मित्र श्री कृष्ण के पास गए थे? उत्तर, जिस समय सुदामा अपने मित्र श्री कृष्ण के पास गए थे उस समय उनके सिर पर पगड़ी नहीं थी, शरीर पर कुर्ता नहीं था, उनकी धोती जगह जगह फटी थी, पैरों में जूते भी नहीं थे। चौथा प्रश्न, द्वारपाल से सुदामा के बारे में श्री कृष्ण को क्या बताया? उत्तर, द्वारपाल ने श्री कृष्ण को सुदामा के बारे में बताते हुए कहा, प्रभु दरवाजे पर एक गरीब तथा दुर्बल ब्राह्मण खड़ा है, वह आपसे मिलना चाहता है, वह अपना नाम सुदामा बता रहा है। पांचवा प्रश्न, श्री कृष्ण ने सुदामा के दुख को महादुख क्यों कहा है? उत्तर, श्री कृष्ण ने सुदामा की दीनहीन दशा देखा तो वे दुखी हुए, परंतु जब उन्होंने पैर धोने के लिए हाथ बढ़ाया और सुदामा के पैरों में फटी बिवाइयां तथा कांटों का जाल देखा तो ऐसे बिखर दुख को उन्होंने महादुख कहा। और छठा प्रश्न है, सुदामा अपने साथ लाया उपहार श्री कृष्ण को देने में संकोच क्यों कर रहे थे? उत्तर, द्वारका आते समय सुदामा की पत्नी ने कृष्ण के लिए उपहार स्वरूप कुछ चावल एक पोटली में बांध कर दिए थे। द्वारका पहुंचकर जब सुदामा ने कृष्ण का शाही वैभव तथा ऐशो आराम देखा तो सुदामा ने कृष्ण जैसे बड़े राजा के लिए चावल जैसा तुच्छ उपहार देना उचित नहीं समझा। तो इसी के साथ बच्चों पाठ की समाप्ति होती है। आशा है आप लोगों को सारा पाठ समझ में आ गया होगा। एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों मेरे चैनल devz nagri को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स जरूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।